दोस्तों साल 2021 सन्राइजर्स हैदराबाद और उनके फैंस के लिए बेहद खराब रहा है फ्रेंचाइजी को मात्र 6 पॉइंट्स के साथ 8 वी पोजिशन पर देख कर सारे फैंस निराश हुए होंगे लेकिन बड़ी निराशा तब लगी है जब हैदराबाद ने अपने 4 प्ल इसी में केन विलियमसन, अब्दुल समत और उम्रान मलिक को लिया है जबकि राशित खान जो की टीम के मैच विनर साबित होते थे वो रिटेंचन लिस्ट में शामिल नहीं है प्लस IPL में डेविड वार्नर का फ्यूचर क्या होता है वो देखना भी दिल्चस्प होगा लेक हम नज़र डालते हैं क्या कुछ नए चेंजिस हमें देखने को मिलेंगे सुनराजिस हैदरबाद की तरफ से इस अगले एडिशन में दोस्तों सुनराजिस हैदरबाद ने सपोर्टिंग स्टाफ में चेंजिस लाने का बड़ा एलान किया है और कई नए चेहरे शामिल किये हैं वेस्ट इंडीस के महान खिलारी ब्राइन लारा बैटिंग कोच बनने वाले हैं तो वहीं डिल स्टेन को बॉलिंग कोच बनाया गया है तो वहीं मुर्दी धरन स्पिन बॉलिंग कोच रहेंगे टॉम मूर्डी हेड कोच होंगे फीलिंग कोच के रूप में हेमंग बद और कोच नजर आने वाले हैं और IPL ही नहीं वो अपने पूरे क्रिकिटिंग करियर में पहली बार किसी टीम को कोचिंग देते नजर आएंगे लारा नो डाउट दुनिया के महान बल्लेबाजों में से एक हैं उन्होंने 131 टेस्ट मैचेज में 11,953 रन्स बनाए हैं अब दोस्तों यहाँ पर नजर डालने वाली बात ये है कि टीम ने कप्तान केन विलियंसन को 14 करोड रुपे में रीटेन किया है अब्दुल्समत और उम्रान मलिक को 4-4 करोड रुपे में रीटेन किया है लेकिन अब जब मेगा आउक्षन होगा तो क्या Sunrises हैदरबाद राशिद खान को रीटेन करने में सफल हो पाएगी क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है Sunrises हैदरबाद के लिए एक बड़ा जटका लगेगा क्रिकेट की तमाम लेटेस्ट अपडेट्स चानने के लिए सब्सक्राइब करें क्रिकेट लाइन गुरू चैनल को और बेल आइकन प्रेश करें जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें अल्सो फॉलो उस अन इंस्टरग्राम पॉर क्विक अपडेट्स